Welcome to the Herbal Delight for Vibrant Living series started by Ayurveda First. आज के herbs में हम लोग बात करेंगे वचा के बारे में। इसका लैटिन नेम है Acorus calamus and it belongs to Araceae family. ये वात और कफ रिलेटेड डिसऑर्डर्स में यूज़ किया। ये वेदना स्थापन भी है, यानी दर्द को कम करता है, और ये शोथहर भी है, यानी कि ये सूजन को भी कम करता है, जिस वजह से इसको गठिया या फिर संधियों में दर्द होना, जोड़ों में दर्द होना जैसे कंडीशंस में में दर्द होने जैसी कंडीशंस में इसके रस को कान में डाला जाता है। और कुछ लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स जैसे कि बहुत ज़्यादा डिप्रेशन होना, अवसाद, उन्माद जैसे कंडीशंस आना या फिर कन्वर्जन्स जिसको कहते हैं दौरे पड़ना, ऐसी कंडीशंस में, यहाँ तक कि पैरालिसिस जैसी सिचुएशंस में भी वचा को बहुत ही बेनिफिशियल पाया गया है। यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम्स जैसे कि बहुत ज़्यादा रुक रुक कर यूरिन पास आउट होना या फिर पथरी जैसी कंडीशंस में इसको यूज़ किया जा सकता है। आजकल जो बहुत कॉमन है वो है डिलेड डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स, मतलब बच्चे जो हैं वो काफ़ी लेट बोल रहे हैं या फिर उनकी स्पीच में कुछ प्रॉब्लम्स हैं, तो ऐसी कंडीशंस में वचा को यूज़ किया जा सकता है और इस कंडीशन में वचा के चूर्ण को यूज़ किया जाता है। ये जो है वो पित्तवर्धक है, यानी अग्नि को बढ़ाने वाला है, पित्त को बढ़ाने वाला है। तो यदि डाइजेस्टिव रिलेटेड इशू जैसे कि बहुत कम भूख लगना या फिर जठराग्नि का बहुत मंद होना, ऐसे इश्यूज में इसको यूज़ किया जा सकता है। बट येस, अगर पहले से ही पित्त से रिलेटेड कोई इश्यूज हैं तो वचा को यूज़ नहीं किया जाना चाहिए।
इसके हम मूल को भी यूज़ करते हैं। ये प्रॉपर प्योर।
चूर्ण फॉर्म में भी मार्केट में अवेलेबल होता है वचा चूर्ण के नाम से, या फिर ऐसी कोई फॉर्मुलेशंस हैं जिसमें इसको यूज़ किया जा जाता है, जैसे कि सारस्वत चूर्ण। बट कोई भी मेडिकेशंस लेने से पहले प्लीज़ कंसल्ट योर डॉक्टर. कोई भी दवा को किसी भी रूप में लेने से पहले अपने चिकित्सक से कंसल्ट ज़रूर करें। To learn more about the Ayurvedic herbs, stay connected with us. Please do like, share and follow for more. Thank you for watching.